मेरे बहुत बहुत प्यारे साथियों, आप सभी को डॉक्टर विजय अग्रवाल का बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। फ्रेंड्स, आपको डेफिनेटली याद होगा कि क्रिसमस के पूर्व दिवस पर मैंने आप सबसे एक अनुरोध किया था, और अनुरोध यह कि जो भी हमारे धार्मिक ईश्वर रहे हैं, पैगंबर रहे हैं, ईश्वर के पुत्र रहे हैं, ईश्वर ही क्यों न रहे हों, उनकी जीवनियों के बारे में आप सब पढ़ने की कोशिश करें। और मुझे इस बात की बेहद खुशी है कि बहुत से आप में सिर्फ लोगों ने बाकायदे लिस्ट मेरे पास भेजी है कि सर मैं इस साल ये संकल्प लेता हूं कि मैं इन इनकी जीवनियां पढ़ूंगा। मुझे बेहद खुशी हुई कि चलिए थोड़े से ही सही, लेकिन यदि आप ऐसा कर सकेंगे तो आपके दिमाग में आप पाएंगे कि जो धर्म की व्याख्याएं की गई हैं या जो वो बात कह रहे हैं उनकी बिल्कुल नई नई परतें आपके सामने खुलने लगेंगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो अर्थ खुलेंगे वे जीवन में बहुत ज़्यादा काम के होंगे और पाएंगे कि कैसे धीरे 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 आपकी जो चेतना है वो उठती चली जा रही है, उदार होती चली जा रही है, आप बड़े होते चले जा रहे हैं और अनजाने ही आपके जीवन के दुख कम होते चले जा रहे हैं, संघर्ष घटते चले जा रहे हैं। आपको ऐसा महसूस होगा। देखिए मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, महसूस होगा। हो सकता है कि संघर्ष पहले की तुलना में बढ़ जाए, हो सकता है कि दुख भी पहले की तुलना में बढ़ जाए, लेकिन उसका जो अनुभव है वो कम हो जाएगा। ये चमत्कार कैसे होगा दोस्तों? जब आप इन सब की जीवनियां पढ़ेंगे तो आपको एक बड़ी खूबसूरत बात जानने को मिलेगी। जी हां, मैं जानबूझकर कह रहा हूं कि खूबसूरत बात जानने को मिलेगी। और वो खूबसूरत क्या है? इनके जीवन के संघर्ष, चाहे वो राम हो, चाहे वो कृष्ण हो, चाहे मोहम्मद साहब हो, चाहे ईसा मसीह हो, चाहे गौतम बुद्ध हो, आप इन्हें पढ़ करके देखिए, इनकी जीवनियों को पढ़िए, चाहे वो कथा कहानियों के रूप में ही क्यों ना हो, लेकिन पढ़िए। आप पाएंगे कि सच में इन सब ने अपने जीवन में कितने जबरदस्त संघर्ष किए हैं। अब उस संघर्ष को आप दुख कह लें वो अलग बात है, लेकिन इन सब ने संघर्ष किए हैं और इस तरह के संघर्ष किए हैं जिनकी आप कल्पना नहीं कर सकते। और हम अपने छोटे-छोटे संघर्षों को लेकर के इन्हीं से ये प्रार्थना करते रहते हैं कि हे भगवान हमारे इस दुख को दूर कर दे, हमारी इस तकलीफ से हमें मुक्ति दिला दे, जबकि इन्होंने खुद ऐसा कभी नहीं किया। अगर इनके सामने संघर्ष आए, दुख की घड़ियां आई, तो बकायदे उनका मुकाबला किया, उन चुनौतियों का सामना किया। राम के बारे में बहुत सी बातें आप जानते ही हैं, कृष्ण के बारे में भी बहुत सी कथाएं आपको मालूम हैं। मैंने, मुझे लगता है कि मोहम्मद साहब के बारे में भी बहुत से लोग जानते ही हैं, लेकिन शायद ईसा मसीह के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, मुझे ऐसा लगता है व्यक्तिगत रूप से। दोस्तों, आज मैं आप सबके सामने ईसा मसीह जी की एक बात रखने जा रहा हूं। एक बात क्या मतलब, उनके जीवन की एक घटना जो मुझे बड़ी मार्मिक लगती है, वह मैं बताने जा रहा हूं।
ईसा मसीह के ऊपर मालूम है क्या आरोप लगाए गए थे? पहले तो आरोपों को सुनिए। आप हो सकता है कि मनी मन थोड़ा सा मुस्कुरा दे कि यार ये भी कोई आरोप है। ईसा मसीह पर जी हाँ आरोप लगे थे और उन आरोपों के सजा के तौर पर ही तो उन्हें सूली पर चढ़ाया गया था। कुछ बातें देखिए, जानने की कोशिश कीजिए, तभी आप सही में समय को समझ पाएंगे, सही में विचारों को समझ पाएंगे, सही में धर्म को समझ पाएंगे और सच पूछे तो सही में अपने ईश्वर को समझ पाएंगे। और जब इन सबको समझ लेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि सही में हम अपने आप को भी समझ पाएंगे। मालूम है उन, उन पर क्या आरोप लगाया गया था? कि जो ईसा मसीह है वो विश्राम दिवस का नियम नहीं मानते कि एक दिन विश्राम करना चाहिए, इस नियम को नहीं मानते, मंदिर के विरुद्ध बोलते हैं, यानी कि जो भी उस समय धार्मिक केंद्र रहे हों उनके विरुद्ध बोलते हैं, धर्म की निंदा करते हैं, मतलब उस समय जो स्थापित धर्म था चूंकि उसमें बहुत सारी बुराइयां आ गई थी तो ईसा मसीह डेफिनेटली उसी के खिलाफ लोगों को बताते थे, सही धर्म को सामने रखते थे और अपने को ईश्वर का पुत्र घोषित करते हैं, अपने को कहते हैं कि मैं ईश्वर का पुत्र हूं। चलिए उन पर आरोप लगा। आरोप लगने के बाद न्यायाधिकरण में ये पहुंचे, जो भी है फैसला होने का दिन है, इसे ध्यान से सुनिए। फैसला होना है और जो जिस दिन फैसला होना था उस दिन वहां पास का पर्व था। पास का पर्व ये यहूदियों का राष्ट्रीय दिवस उस समय हुआ करता था और इससे यहूदी, आपको मालूम है कि ईसा मसीह अपने आप में यहूदी थे, इसे मुक्ति दिवस के रूप में मनाते थे। मुक्ति दिवस क्यों? क्योंकि इसी दिन मिस्र से ये आजाद हुए थे, तो मुक्ति दिवस के रूप में ये पास का पर्व मनाते थे। देखिए मुक्ति दिवस, तो उस दिन ये परंपरा थी कि चूंकि मुक्ति दिवस है, उत्सव मनाया जा रहा है, तो जो कैदी जेल में बंद हैं उनमें से किसी को मुक्त कर दिया जाए। ठीक है, अब ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, बहुत सारे कैदी जेल में बंद हैं, उसमें से हमारे एक ईसा मसीह साहब भी हैं, और जो बहुत से जेल में बंद थे उनमें से कुछ कैदी ऐसे थे जिन्हें राजद्रोह के खिलाफ जेल में डाल दिया गया था कि वो राजद्रोह कर रहे हैं, लोगों को भड़का रहे हैं। और जब वो राजद्रोह कर रहे थे तो उस समय बहुत से लोगों की हत्या भी कर दी थी उन लोगों ने। इन्हीं राजद्रोहियों में से एक व्यक्ति था जिसका नाम था बराबस। बराबस, ठीक है, दरबार लगा हुआ है, जनता सामने खड़ी है। इसी तरह के कुछ उस समय नियम हुआ करते थे। तो जो उस समय के जो हेड थे, पिलातुस उनका नाम था, उन्होंने पब्लिक से पूछा कि अच्छा बताइए, आपके सामने दो लोग हैं, इनमें से किसे छोड़ा जाए, ईसा मसीह को या बराब्बस को? मुक्ति दिवस है, इसमें से एक को हम मुक्त करना चाहते हैं।
क्या आप बताएँगे कि किसे छोड़ा गया था? जनता ने क्या मांग की थी? मेरे बताए बिना ही आप जान गए होंगे कि जनता ने किसके छोड़ने की मांग की थी और डेफिनेटली उन्हें छोड़ भी दिया गया था। दोस्तों, ये ईसा मसीह के जीवन के साथ हुआ। सोच करके देखिए। तो चलिए अब आप सब इस पर विचार करें और मुझे इजाजत भी दें। नमस्कार।